जय जिनेंद्र, जय भोलेनाथ। दोस्तों, दो बज के दो मिनट हो चुकी है और मार्केट ने लगभग सभी शॉर्टर के आज पैंट खोल दिए, समझ लीजिए। बस उनकी चड्डियाँ बची हुई है, वो खुलना बाकी है। लेकिन यहाँ मैं थोड़ा हिम्मत करके मैं यहाँ शॉर्ट ही करूँगा, यहाँ लॉन्ग नहीं करूँगा। ऑल्दो हम उस लेवल पे आ रहे हैं जहाँ पे ये हाई बना था, ये जो 639 का हाई था उसके करीब करीब पहुंच रहे हैं। ये मेरा सेकेंड टारगेट भी आज अचीव होने वाला जैसा हो गया, हो गया लगभग। तो ये ऑलरेडी यहाँ पे ट्रेंड लाइन का ब्रेकआउट तो आ चुका है, लेकिन अभी क्लोजिंग नहीं आई है। तो आखिरी के डेढ़ घंटे बहुत इंपॉर्टेंट है। क्यों इसलिए बोल रहा हूँ, क्यों यहाँ से गिरावट का चांसेस बढ़ती है, क्योंकि पीसीआर जो है after a very long time 1.64 के ऊपर आया। अभी कितना देखता हूँ मैं, 1.62 आ चुका है, पीसीआर काफ़ी ऊपर आ चुका है। और आज एक चीज़ अच्छी हुई है कि आज 10 ईएमए ने 20 ईएमए को क्रॉस ओवर किया है, लेकिन एक ही चीज़ यहाँ ख़राब हो रही है, 50 ईएमए की वैल्यू अभी भी 20 और 10 से ऊपर है। तो मुझे लगता है कि आज best profit profit booking day रहेगा। अब आग, आगे के डेढ़ घंटे हो सकता है एक गिरावट भी दे, लेकिन अगर ये क्लोजिंग इसके ऊपर आती तो कल फिर से शुरुआत तेज़ी से होगी, फिर गिरावट आएगी। तो यहाँ समझदारी है, प्रॉफिट बुक कर लीजिए। स्पॉट में हम 600 का हाई बना चुके हैं, जो हमारा टारगेट एक इम्पॉसिबल सा लग रहा था जब 16,400 आया था, लेकिन सब कुछ पॉसिबल हो गया है। 604 का हाई बना चुका है और पिछला हाई था छः सौ उनचालीस, सिक्स थर्टी नाइन। मुझे नहीं लगता वो तोड़ेगा आज, मुझे नहीं लगता आज तोड़ेगा। यहाँ से गिरावट आने का चांसेस थोड़ा ज़्यादा है और 640 तोड़ना के चांसेस थोड़े कम है। तो अपन को क्यों लड़ाई करना है, अपने को प्रॉफिट बुक करके बैठ जाने का है। और अगर शॉर्ट मारना है तो मार सकते हो, रिस्क है, प्रॉफिट में से कुछ पैसे नुकसान हो जाएंगे। बैंक निफ्टी आपको उस दिन छत्तीस हज़ार का कॉल बोला था, तब कुछ लोगों को शायद हंसी भी आ रही होगी, लेकिन बैंक निफ्टी आप देख सकते हो कहाँ वो कॉल मुझे आज भी याद है, जनवरी का तेरह तारीख वाला था, ठीक है, और तीन सौ कुछ रुपये था। मैं दिखाता हूँ आज क्या हो गया उसका। तेरह जनवरी मैंने बोला था, याद कर लीजिए।
347 पे क्लोज हुआ था, मैंने आपको 330 के करीब वीडियो में दिखाया था और मैंने बोला था 800 तक जा सकता है मैक्सिमम, तो 700 रुपया तो आज ही आ गया, डबल हो गया आपका पैसा। बुक करिए, बुक करिए विदाउट सोचे। देखिए 347 की क्लोजिंग है फ्राइडे की, तो मैंने 13 तारीख की बोला था आपको कि मुझे तेज़ी दिख रही थी और मैंने छत्तीस आठ सौ तक का टारगेट बोला था, तो इतना बड़ा तेज़ी आगे और क्या चाहिए आपको। यहाँ सावधानी का मौका है, सावधानी लेना चाहिए। अगर लगता है आपको बहुत और तेज़ी है तो ट्रेलिंग स्टॉप लॉस डालिए, ठीक है, मगर अंधी तेज़ी अब मत करिए।